Wockhardt के ऊपर हमारे प्रीवियस एंट्री के बाद पूरे short term professional final target achieve होने के बाद मैं वीडियो ही अपलोड नहीं किया, लगभग एक महीना हो चुका। नवंबर नवंबर 16 तारीख के बाद मैं Wockhardt पे वीडियो ही अपलोड नहीं किया, वो भी प्रीवियस वीडियो सपोर्टेड वीडियो था, जिधर हमारा एंट्री 420 से लेके 425 के बीच हुआ। Short term target 440, professional 455, final 470 और स्टॉक 476 तक गया था प्रीवियस टाइम। उसके बाद स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं लगभग ट्रेंड रिवर्सल ही है, अभी भी कंसोलिडेशन कर रहा है कैंडल में, माइनस लेवल पे कॉम्प्लिकेटेड बना रहा है, आरएसआई नीचे डबल बॉटम ट्रिपल बॉटम करने की कोशिश कर रहा है, पर पूरा फेक बता रहा है, पूरा का पूरा फेक बता रहा है, क्योंकि यहाँ पर भी इसे बायर कैच करना है। मार्केट की करेक्शन में जो पहला पहला सेक्टर गिरता है वो फार्मा सेक्टर ही होता है, ड्रग सेक्टर जो हेल्थ केयर का पूरा सेक्टर समझ सकते हो वही नीचे जाता है, जो हमारा Wockhardt भी आता है। तो ये जो कॉम्प्लिकेटेड बनाने की कोशिश कर रहा है, ये इम्प्रॉपर कॉम्प्लिकेटेड एमएससीडी अभी भी बना रहा है, इसके हिसाब से ही हमें फ्रेश बाइंग देना है। और मुझे पंद्रह दिन पहले फ्रेश बाइंग दिखा, फिर भी मैं रुक रहा था क्योंकि मार्केट के अंदर करेक्शन जारी यानी कंटिन्यू होने वाला है, क्योंकि दिसंबर तो पॉजिटिव ही था और पॉजिटिव में भी कॉम्प्लिकेटेड बना रहे हैं क्योंकि इसे डबल पॉजिटिव लेके जाने के लिए, उसके हिसाब से हम लोग Wockhardt फार्मा के अंदर काम करेंगे दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, टेक्निकल एनालिसिस करते हुए डिटेल बता दूंगा Wockhardt फार्मा के अंदर एंट्री और एग्जिट कहां पे करनी है। हेलो एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आपके सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Wockhardt. अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Wockhardt का ये वन डे का कैंडल चार्ट है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। आज मैं एनालिसिस करने वाला हूं दोस्तों एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, आरएसआई और एमएसीडी। एमएसीडी एक इंडिकेटर है, ऑसिलेटर नहीं है, ये एक इंडिकेटर है। आरएसआई ऑसिलेटर है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज ऑसिलेटर है। ऑसिलेटर वो चीज होता है जो हमें स्ट्रेंथ और वीक बताता है हमारे स्टॉक का, और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज वो ऑसिलेटर है जो ट्रेंड बताता है बाइंग का और सेलिंग का। एमएसीडी इंडिकेटर है, ये इंडिकेट करता है कि स्टॉक बाइंग होने वाली है, ये इंडिकेट करता है कि स्टॉक सेलिंग होने वाली है दोस्तों। तो उसके हिसाब से ही आप इंडिकेटर और ऑसिलेटर्स को इस्तेमाल करिए। मैं काफी हमारे सब्सक्राइबर्स को देख रहा हूँ, मुझे स्क्रीनशॉट भिजाते हैं, पर उन लोगों का जो इंडिकेटर लगाने का जो तरीका होता है वो ठीक होता है, पर जो एनालिसिस करने का तरीका होता है वो टोटली इंडिकेटर से डिफरेंट होता है दोस्तों। उसीलिए मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ कि किसको ऑसिलेटर बोलते हैं, किसको इंडिकेटर बोलते हैं, कौन सा कैसे काम करता है। अब देखिए एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की एक खासियत है, कौन से भी कैंडल को कहां पर भी ब्रेक करके mid range, bottom range, head range किधर भी ब्रेक करके अगर दूसरे कैंडल के ऊपर हेड पे आया तो समझ जाना चाहिए इट इज टोटली सेलिंग. कौन से भी कैंडल को नीचे से ब्रेक करते हुए उसके नीचे सॉरी Bottom range, up range, up range, mid range, कौन सा भी ब्रेक करते हुए नीचे से आया तो समझ जाना चाहिए इट्स टोटली बाइंग। उसके हिसाब से अभी हमारा जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है कैंडल्स को ब्रेक करते हुए हेड पे से आ रहा है, यानी हमारा जो कंसोलिडेशन फेक बता रहे थे, जैसे अभी तक मैंने आपको बताया, उसके अंदर सेलिंग ही है Wockhardt में, और डायरेक्ट सेलिंग आरएसआई में देखने को मिल रहा है, जो आरएसआई डायरेक्ट ब्रेक कर रहा है। कॉम्प्लिकेटेड एमएसीडी में कंसोलिडेशन है, जो कंसोलिडेशन माइनस लेवल पे, माइनस लेवल में कभी भी बाइंग ही होती, सेलिंग नहीं होती। इसका मतलब स्टॉक के अंदर हैवी रैली तो नहीं होगा, पर स्टॉक कॉम्प्लिकेटेड बनाते हुए 410 से लेके 390 के अंदर ही ट्रेड होने वाला है, जिसके हिसाब से हमें जो एंट्री लेनी है दोस्तों 410 से लेके 400 के अंदर किधर भी हम लोग एंट्री ले सकते हैं। 425 शॉर्ट टर्म रहेगा, 440 प्रोफेशनल रहेगा, 470 फाइनल रहेगा, और इसके अंदर हम लोग एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करेंगे तो 370 पे ही मेंटेन करेंगे।
ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
17 दिसंबर 2021 फ्राइडे Wockhardt का क्लोजिंग है 414.20 पैसा। ये मैं टारगेट निकाल रहा हूँ फॉर 20 दिसंबर 2021 मंडे के लिए। मंडे लाइव मार्केट में आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी या सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, आप मेरे target and stop loss live market में लेकर चल सकते हैं दोस्तों।